असलाम आलाइकूँ वह आदाभ नाजरीन किष्टवार्ग यहाई खबर आ रही है राटले पावर प्रोजेक्ट को लेकर जी हार राटले पावरजेक्ट की जो पावर प्रोडेक्शन होगी अब उसको जो है वो राजिस्तान को जो है बेचा गया है और जो खबर अगले 40 साल तक राजिस्तान उर्जा विकास एंड आई टी सर्विस लिमिटेट को दिया जाएगा और इस सिलसिले में एक पावर एग्रिमेंट जो है वह राटले पावर प्रोजेक्ट को लेकर जो हुआ है राटले पावर प्रोजेक्ट जो है 850 मेगावाड का पावर प्रो पिछले दिनों काफी सुर्कियों ने रहा था जब प्र제क्त में जो काम कर रही इने वाली कंपणी Rत टाउल है उसने प्रजयक्त केरा कि बढ़ है कि उस बाहिost कि वहाँ पर पर जो लोकल लीडर्शिप है पालिटिकल लीडर्शिप वगेरा लगाएगे उसके बाद वहाँ पर काम शुरू हो गया है अभी जो खबर आ रही है कि जो राटले पावर प्रोजेक्ट जो है जॉइंट वेंचर कंपनी है यह NHPC Limited और जम्मो एंड कश्मी स्टेट पावर डिवेल्पेंट कार्पोरेशन के बीच में जिसमें 49-49% की एक्विटी थी और जो 1.5% है वो लोकल एरिया को था अभी उसका स्टेटस पता नहीं है कि क्या वो 1.5% अब जिल्ला किश्तवार का जो लोकल एरिया है उसको मिलेगा की नहीं मिलेगा इसमें बताया गया है कि जो राटे पावर प्रोजेट की जो पावर है अब ले 40 साल तक जो है वो दी जाएगी जो गवर्मेट आफ राजिस्तान है उसको दी जाएगी और इसके सिलसले में एग्रिमेट जो है वो साइन हुआ है कमर्शल ओपरेशन डेट जिसको COD कहते है आफ प्रोजेक्ट जो है वो अलोकेशन जो मिनिस्ट्री आफ गवर्मेट आफ इंडिया है उनकी तरफ से जो है वो एग्रिमेट जो है वो साइन हुआ है जेपूर में यानि कल 3 जनवरी 2024 को अब इसकी डिटेल जो है वो बाहर आई है और बताया गया है जो है वो पकल डूल हाइडव पावर प्रोजेक्ट उसका 1000 मेगवार्ड की भी पावर जनरेशन होगी अभी उसको वो किसको दिया जाएगा उसके बारे में नहीं पता है कौर और कीरू की करश्ट्रेक्शन भी जो हो रही है लवर कलनाई पावर प्रोजेक्ट जो के 48 मेगवार्ड ता कही सालों से बंद पड़ा है उसको भी रिवीव करने की कोशिश की जा रहे इसके अलावा जो करथाई 1 और करथाई 2 और उसके अलावा हसवार पावर प्रोजेक्ट से अब देखना होगा कि आगे चलकर जो जम्मु कश्मीर इस वक्त पावर क्राईसिस में जो है वो दूबी हुई है और खास तोर पर जिल्ला किष्टवार और डोडा जहांपर कई गंटू तक जो है वो कटेरती हो रही है और एक कहावत है कि चिराग तले अ उनकी बिजनी जो है वो सिर्फ बाहर के सिटेटों को जो है वो देखने को मिलेगी और जो हमें है सिर्फ मुँ में जीरा रखने के लिए दिया जाएगा जम्मु कश्मीर के लोगों पर जहां पर इस वकित काफी कटेलमेट हो रही है चाहिए वो कश्मीर डिवीजन हो जहा पर जो है उनको power मिलेगी इन power projects उसे लेकिन यह जो है वो अब मुम्किन नहीं है अगले 40 साल तक जो है वो अब राजस्तान की government को जो है वो वहां पर जो है उनको power supply जो है वो दी जाएगी राटले power projects की और हम लोगों को उसी तरह से इंतजार करना होगा जैसे हम आज तक करते आ रहे हैं अभी हमें सिर्फ यह देखना ही कि क्या सरकार जो है वो इसमें कोई extreme कदम उठाएंगी और इस contract की modalities और आगे चलकर क्या क्या है उसके बारे में कोई details नहीं आई है जैसे ही आगे चलकर इसके बारे में details आएंगी हम आपको वह भी बताएंगे लेकिन इसकुत किष्टवार में जो double circuit transmission line बन रही है 132 के वी की उसको जो है वो expedite करने की जुरूरत है जो सिर्फ खेलेनी तक जो है वो चल रही उसके आगे किष्टवार तक वो के वी की उसी पर जो है वो गुजारा करना पड़ रहा है किष्टवार को और डोड़ा और बदर्वा को और उसके अलावा जो है तब ही जो है वो लोड शटिंग वहाँ पर अनस्तसली होती है उदंपोर से जब भी वो transmission line फोड़ी सी ओर लोड होती है और इसके अलावा जो पावर पजब डूपर इसके construction का काम चल रहा है वहाँ पर भी उनको भी 40-50 मेगावाड पावर की जुरूरत है लेकिन इस transmission line की ना होने की वजह से वो पावर भी जो है उनको अब नहीं मिलती है पूरी और उनको generator से ही जो है वो काम चलाना पड़ रहा हम उमेद करेंगे कि जो जम्मु कश्मीर की सरकार है और वहां अमारे लोकल लीडर्शिप जो बीजेपी की लीडर्शिप है और administration है वो इस मसले में इंटर्वीन करेंगी और किष्टवार जिल्ले के लिए जो है लोकल पावर पावर को जो है वो अशोर करेंगे आप सब कर सुनने के लिए और देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया